आप सभी ने स्टफ्ड वाली ब्रेड पकौड़े तो बहुत बार बनाए और खाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके साथ एक ऐसे bread pakora की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाने के लिए ना तो आपको आलू का मसाला प्रिपेयर करना पड़ेगा, ना बहुत ज़्यादा समय देना पड़ेगा और ना ही बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी। मैक्सिमम 10 मिनट में बन करके तैयार हो जाएगी और बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही यमी बन करके तैयार होता है। घर में चाहे अचानक से गेस्ट आ जाए या शाम में कभी भूख लग रही हो, बस फटाफट से इसे बना करके आप तैयार कर सकते हो। और गर्मा गर्म चाय के साथ या टोमेटो केचप या हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए बिना देर के आज के इस बहुत ही आसान और बहुत ही झटपट वाली रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। bread pakora को रेडी करने के लिए हमें सबसे पहले बेसन का बैटर बनाना होगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये एक कप बेसन लिया हुआ है। बेसन को मैंने यहाँ पे छान करके लिया हुआ है। ग्राम्स में ये तकरीबन 200 ग्राम बेसन है। अब हमें इसमें सबसे पहले कुछ मसाले ऐड करने होंगे। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले ऐड कर रही हूँ काली मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है। इसी के साथ इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और साथ में नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। हमें इसमें ये सारे मसाले ऐड करने हैं। ये पकौड़ा को बहुत ही बढ़िया मसाला वाला फ्लेवर देता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे ना कि बेसन को मसालों के साथ बढ़िया तरीके से मिला लेंगे ताकि अच्छे से मिल जुल जाए। इसके बाद अब हमें इसमें पानी डालना है और इसका बैटर बना करके तैयार करना है। ध्यान रखिए कि एक बार में बहुत सारा पानी न ऐड करें वरना बैटर पतला हो जाएगा और जब हम बेसन की कोटिंग करेंगे तो वो अच्छे तरीके से कोट नहीं होगा। तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाए। हमें इसके लिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। इस कंसिस्टेंसी का होना चाहिए ताकि यह आराम से ब्रेड के ऊपर कोट हो जाए। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इसका बैटर बना करके तैयार कर दिया है। ध्यान रखिए कि इसे बिल्कुल स्मूथ बना करके तैयार करें। और ये देखिए कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। तो ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब हम इसे साइड कर देते हैं और चलिए फटाफट से चलते हैं अपने अगले प्रोसेस की तरफ। तो नेक्स्ट यहाँ पर मैंने ब्रेड लिया हुआ है। तो ये मेरे पास वाइट ब्रेड थे तो मैंने ये लिया हुआ है। आप चाहो तो ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो आटे वाले ब्रेड होते हैं ना उनका यूज़ भी कर सकते हो। तो सबसे पहले ना हम क्या करेंगे कि ब्रेड को बीच से कट कर लेंगे ताकि ये ट्रायंगल के शेप में आ जाए। ये देखिए, आप चाहो ना तो इनके कॉर्नर्स को कट करके हटा सकते हो अगर आपको खाना पसंद नहीं है तो। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो इसलिए मैंने कॉर्नर्स नहीं हटाए हैं। तो इसे सिंपली कट कर लेंगे और अब क्या करेंगे ना कि फटाफट से पकौड़ों को बनाएंगे।
तो यहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए रखा हुआ था। ब्रेड के एक स्लाइस को लेंगे, इसे बैटर में डीप करेंगे अच्छे से ताकि अच्छे से कोटिंग हो जाए और गर्मा गर्म इसे हमें तेल में डालते जाना है। इसी तरीके से बाकी सारे स्लाइसेस को भी इसमें डालते जाएंगे। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है और हाई फ्लेम पर इसे बढ़िया तरीके से फ्राई करना है अच्छे से गोल्डन होने तक। तुरंत इसमें ना कलछी का यूज़ ना करें, नीचे की तरफ से जब बेसन हल्का सा पक जाएगा इसके बाद इसे धीरे धीरे करके पलटे और दोनों तरफ से जब ये बढ़िया तरीके से गोल्डन हो जाए, अच्छे तरीके से क्रिस्पी हो जाए तो बस इसे निकाल ले। तो ये हमारा पकौड़ा बिल्कुल बढ़िया तरीके से गोल्डन फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। आवाज़ से ही पता चल रहा है कि कितना ज़्यादा क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है। तो बस अब आप इसे एक कप गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करो या फिर हरी चटनी, टमाटो केचप किसी के साथ भी सर्व करो, ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी बन करके तैयार होता है। सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसमें आपको ना ही ज़्यादा समय देना है, ना ही ज़्यादा मेहनत देनी है, ना ही मसाला बनाने का टेंशन है। बहुत ही फटाफट से ये बन करके तैयार हो जाता है और टेस्टी इतना होता है ना कि आप एक बार बनाओगे ना तो बार बार इसे बनाओगे। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, दोस्तों के साथ भी ज़रूर से शेयर करिएगा। तो मिलती हूँ आपसे किसी दूसरे वीडियो में ऐसी ही किसी दूसरी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching this video.